सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल DAKSHTA Academy पर। तो कैसे हैं आप सब? तो polity सीरीज़ में हम मैक्सिमम वीडियोस हमने 50 के आसपास हमारी जो वीडियो है अपलोड हो चुकी है और polity का सिलेबस अब हमारा कंप्लीट होने ही वाला है। उसमें भी जो टॉपिक अब आपके द्वारा जो डिमांड की जाती है उसको मैं पहले कवर कर रही हूँ अब लास्ट में। तो आज जो हमारा polity का टॉपिक है वो है कि जो sanghiya vyawastha है, Federal System में क्या होता है। काफ़ी स्टूडेंट्स को टाई जो डाउट है इस वर्ड में कि sanghiya vyawastha या जो संघात्मक व्यवस्था federal structure होता क्या है। तो इसी चीज़ को, इसी टॉपिक को हम आज की वीडियो में समझेंगे, तो ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि इसे समझने के लिए कि sanghiya vyawastha क्या है, इसे हम कंपेयर करते हैं एकात्मक व्यवस्था से। तो किसी भी सरकार को चलाने के लिए, किसी भी देश को चलाने के लिए वहाँ सरकार होती है और वो सरकार जो होती है वो जो ढांचा अपनाती है, जो सिस्टम अपनाती है, वो या तो आपका होगा एकात्मक व्यवस्था यानी कि यूनिटरी सिस्टम, या फिर जो उस देश की सरकार के द्वारा अपनाया जाएगा sanghiya vyawastha या Federal System. अब दोनों में अंतर क्या है? पहले अगर हम एकात्मक व्यवस्था के बारे में देखें तो एकात्मक व्यवस्था यानी कि यूनिटरी सिस्टम, उसमें क्या होता है कि जो आपकी केंद्रीय सरकार है, केंद्र के केंद्रीय सरकार या फिर जो आपकी क्षेत्रीय सरकार है, उनके पास सारी जो शक्तियां हैं और जो कार्य हैं उनके पास होते हैं। लेकिन जो आपकी sanghiya vyawastha Federal System में क्या होता है, इसमें जो आपकी शक्तियां एवं कार्य होते हैं वो आपके डिवाइडेड होते हैं, विभाजित होते हैं किस किस के बीच में, केंद्र के बीच में और राज्यों के बीच में। एकात्मक व्यवस्था में क्या था कि आपकी जो शक्तियां हैं सीधे सीधे दे दी जाती है केंद्र को और जो आपके क्षेत्रीय सरकार है उनको दे दी जाती है। लेकिन संघात्मक व्यवस्था में क्या होता है, आपका शक्तियों का विभाजन, डिवीजन ऑफ पावर्स होता है। तो ये मेन डिफरेंस है sanghiya vyawastha और एकात्मक व्यवस्था में। हमारे देश के द्वारा भी जो है sanghiya vyawastha अपनाई गई है और sanghiya vyawastha में जो अपनाई गई है और उसके लिए जो मॉडल अपनाया गया है वो किसका अपनाया गया है, कौन से देश से, तो कनाडाई मॉडल जो है हमारे देश ने अपनाया है, जिसमें कि हम देखते हैं कि sanghiya vyawastha जो है फिट एक तरीके से बैठती है। कनाडा का अगर हम मॉडल देखें, कनाडाई मॉडल देखें तो वहाँ पर भी जो sanghiya vyawastha अपनाई गई है जिसमें केंद्र को आपके अधिक शक्ति दी गई है राज्यों की अपेक्षा। तो अब हम समझते हैं कि आखिर जो sanghiya vyawastha है ये होती क्या है। sanghiya vyawastha में एक चीज़ हमने पहले ही देख ली कि जो आपका डिवीज़न ऑफ पावर्स होता है, शक्तियों का विभाजन होता है केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में, केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का विभाजन, जिसमें केंद्रीय जो शक्तियां होती हैं उससे, जिसके पास केंद्रीय शक्तियां होती हैं उसे हम केंद्रीय सरकार के नाम से भी जानते हैं, संघीय सरकार के नाम से भी जा सकते हैं या फिर राष्ट्रीय सरकार के नाम से भी जानते हैं। इसी के साथ जो शक्तियाँ राज्यों को दी जाती है तो उस सरकार को हम क्या कहते हैं, राज्य सरकार कहेंगे या फिर प्रांतीय सरकार। तो ये है आज की वीडियो का हमारा इंट्रोडक्शन कि आखिर जो कॉन्सेप्ट है संघीय व्यवस्था का ये होता क्या है। अगर हम Constitution में देखें, samvidhan में देखें, तो हमारे samvidhan में कहीं भी जो ये संघ जो शब्द है, फेडरल ये जो आपका वर्ड है, इसका कहीं भी उल्लेख नहीं मिलता। लेकिन जो हमारा आर्टिकल नंबर वन है उसमें लिखा हुआ है कि भारत जो है राज्यों का संघ होगा। तो राज्यों का संघ जरूर लिखा हुआ है, लेकिन अकेला शब्द जो संघ है यानी फेडरल है, इसके बारे में हमारे samvidhan में नहीं दिया गया है। अब क्वेश्चन उठता है कि हमारे देश ने, हमारे samvidhan में संघीय ढांचे की ही बात क्यों की गई है कि हमारे देश को हमका जो ढांचा होगा वहाँ पर संघीय व्यवस्था अपनाई जाएगी, एकात्मक व्यवस्था क्यों नहीं अपनाई जाएगी। तो आप खुद सोचिए, इसका आंसर आप सभी को पता है। तो क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर ये है कि क्यों हमारे देश ने एकात्मक व्यवस्था ना अपनाकर कौन सी व्यवस्था अपनाई, संघीय व्यवस्था या Federal System इसलिए अपनाया क्योंकि एक तो हमारा देश बहुत बड़ा है और यहाँ पर की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, और सबसे ऊपर जो बात है वो ये कि यहाँ पर जो विविधता है, यहाँ पर डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत संस्कृति है, और इतने सारी विविधताओं को एक ढांचे में जो परोसना मुश्किल हो जाता अगर यहाँ पर एकात्मक व्यवस्था अपनाई जाती। और इसीलिए ही हमारे देश में एकता एवं अखंडता को बनाए रखने के लिए, यूनिटी एवं जो यूनिटी और इंटीग्रिटी को बनाए रखने के लिए, सभी को एकजुट रखने के लिए यहाँ पर सारी शक्तियाँ किसी एक को न देकर, कि सारी जो शक्तियाँ हैं केवल केंद्र सरकार या राज्य सरकार को न देकर क्या किया गया कि शक्तियों को डिवाइड कर दिया कि अब सारी शक्तियाँ हम एक जो है केंद्र सरकार को या राज्य सरकार को नहीं देंगे एकात्मक व्यवस्था की तरह, बल्कि क्या करेंगे कि शक्तियों का विभाजन करेंगे कि आधी शक्तियाँ उनको दे दी और कुछ शक्तियाँ उनको दे दी, ताकि एक बैलेंस बना रहे और जो हमारा देश है उसमें एक एकता भी बनी रहे। तो इसलिए जो है अपन हमारे देश के द्वारा अपनाई गई है Federal System या संघीय व्यवस्था। अब संघीय व्यवस्था और क्या है इसके बारे में और अच्छे से जानेंगे हम, एक एक पॉइंट लेते हैं। पहला पॉइंट है हमारा द्वैत राज पद्धति। द्वैत राज पद्धति इतनी देर से जो हम आपको मैं बता रही हूँ उसी से रिलेटेड है कि यहाँ पर जो है शक्तियाँ एवं कार्य जो है आपके डिवाइडेड हैं दो में, किस किस में, सेंटर एंड स्टेट यानी कि केंद्र एवं राज्य के बीच।
केंद्र सरकार और राज्य राज्य सरकार के बीच। केंद्र सरकार को संघीय सरकार भी कहते हैं, राष्ट्रीय सरकार भी कहते हैं और राज्य सरकार को हम प्रांतीय सरकार भी कहते हैं। और इस तरह से जो द्वैत राजपद्धति में हम देखते हैं कि जो शक्तियां हैं इन दोनों के बीच में विभाजित हैं, डिवाइड कर दी गई है। केंद्र के पास, सेंटर के पास जो मेन मेन शक्तियां हम देते हैं, कौन कौन सी देते हैं? वे शक्तियां जो कि नेशनल इम्पोर्टेंस रखती है, राष्ट्रीय महत्व के विषय को हम केंद्र सरकार को देते हैं। जैसे कि आपके जो है, अगर हम देखें कि रक्षा, डिफेंस के जो एरिया है, डिफेंस के संबंधित जितने भी पावर्स हैं हम केंद्र को देंगे। उसके अलावा जो हमारे कम्युनिकेशन है, संचार है, उससे संबंधित सभी पावर्स केंद्र सरकार के पास है। इसके अलावा जो आपकी मुद्रा है, करेंसी से रिलेटेड सारी पावर्स और जो आपका डिफेंस हमने देख लिया, तो ये जो नेशनल इम्पोर्टेंस की जो चीज़ें हैं, राष्ट्रीय महत्व के जितने मुद्दे हैं, वो सब, वो जो शक्तियां हैं वो केंद्र सरकार को दी जाती हैं। राज्य सरकार को थोड़े कम महत्व के जो विषय हैं दिए जाते हैं, ताकि दोनों में जो सामंजस्य बना रह सके और किसी भी तरह राज्य केंद्र सरकार से अलग अलग हो जाने की कोशिश न करे। तो राज्य सरकार को जो विषय दिए गए हैं, जैसे कि आपके स्वास्थ्य से, हेल्थ से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, या फिर जो अन्य जो टॉपिक है एजुकेशन से रिलेटेड, तो ये सब आपके राज्य सरकारों को दिए गए हैं। तो दोनों के बीच में जो है पावर्स हैं डिवाइड कर दी गई हैं, लेकिन याद रखें वो जो चीज़ें हैं जो कि राष्ट्र महत्व की हैं, नेशनल इम्पोर्टेंस रखी रखती हैं, वो सब टॉपिक आपके, वो सब पावर्स केंद्र या सेंटर को दिए गए हैं। तो ये है इसकी पहली विशेषता संघीय व्यवस्था में, जो आपकी सरकारों के बीच में कैसे पावर्स का डिवीज़न होता है। नेक्स्ट है आपका पॉइंट, लिखित संविधान। हमारे देश का जो संविधान है वो क्या है? लिखा हुआ, लिखित है संविधान है। लिखित संविधान होने के साथ साथ ही हमारे देश का जो संविधान जो है सबसे बड़ा संविधान भी है, जिसमें 400 जो है आपके 400 प्लस जो है आपके आर्टिकल्स हैं, 25 जो है आपके भाग हैं और आपके 12 जो है अनुसूचियां हैं। तो हमारा जो संविधान है सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इसी की तरह क्योंकि ये जो संविधान है इतना बड़ा कर दिया गया है, इतने आर्टिकल्स इसमें हैं, इतने जो है 25 भाग है, आपकी 12 अनुसूचियां हैं, इसलिए इतना विस्तृत हमारा जो है संविधान है, इतना बड़ा जो हमारा संविधान है हमारे संविधान सभा के द्वारा इसलिए ही बनाया गया ताकि इसमें एक एक चीज़ को अच्छे से डिफाइन कर दिया जाए, ताकि आगे चलकर कभी भी गलत फहमी ना आए कि केंद्र को कौन सी शक्ति दी जानी चाहिए, राज्य को कौन सी शक्ति दी जानी चाहिए। केंद्र और राज्यों के बीच में आपस में कभी कोई विवाद उत्पन्न ना हो जाए, इसलिए एक एक चीज़ जो है हमारे संविधान में डिटेल से लिख दी गई है, ताकि आगे कभी फ्यूचर में गलतफहमी का से संबंधित कोई भी गलतफहमी या विवाद दोनों के बीच में ना हो। तो ये आपका जो पुष्टि करता है हमारे संघीय व्यवस्था की।
तीसरा जो है शक्तियों का विभाजन, दोनों के बीच हमने देखा कि शक्तियों का विभाजन है, डिवीज़न ऑफ पावर्स है। और इसी में हम देखते हैं कि शक्तियों का विभाजन करने के लिए आपकी तीन लिस्ट बनाई गई हैं। कौन-कौन सी? एक तो है आपकी केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। केंद्र सूची में जो है आपके जो विषय रखे गए हैं वो ऐसे विषय रखे गए हैं, ऐसे टॉपिक हैं जिसमें जो पावर्स हैं वो किसके पास है? आपके सेंटर या केंद्र के पास हैं, तो वो आपके सेंट्रल लिस्ट में आते हैं। दूसरी लिस्ट है स्टेट लिस्ट, राज्य सूची। उसमें जो आपके शक्तियाँ, जो टॉपिक्स दिए गए हैं उन टॉपिक पर जो कोई कानून बनाने की जो शक्ति है वो किसके पास है? राज्यों के पास है। तीसरी लिस्ट है आपकी समवर्ती सूची, और समवर्ती सूची में आपके ऐसे टॉपिक आते हैं, ऐसे विषय आएंगे जिस पर कानून बनाने की शक्ति दोनों की ही है, केंद्र और राज्य दोनों की शक्ति होती है कि वो जो समवर्ती जो आपकी लिस्ट है, समवर्ती सूची है, उसमें जो शामिल टॉपिक्स हैं उन पर कोई कानून बना सके। लेकिन मान लीजिए इसका भी पहले ही निपटारा कर दिया गया है कि कभी अगर कोई विवाद हो जाए कि समवर्ती सूची पर कोई अगर आपका टॉपिक आ रहा है और उसमें केंद्र और राज्य दोनों का विवाद हो जाए कि इस पर हम जो है कोई कानून बनाएंगे इस टॉपिक पर, तो लास्ट में उस टॉपिक पर कानून कौन बनाएगा? तो इसका समाधान पहले ही कर दिया गया है और हमारे samvidhan में कह दिया गया है कि अगर समवर्ती सूची के किसी भी टॉपिक पर अगर कोई विवाद होता है दोनों के बीच, तो अंतिमतः किसके पास वो टॉपिक जाएगा? तो वो जाएगा आपकी केंद्र सरकार के पास, यानी कि केंद्र सरकार को यहाँ पर ज़्यादा शक्ति दी गई है कि अगर किसी मुद्दे पर विवाद हो जाए जो कि आपका समवर्ती सूची में आता है, तो उस मुद्दे पर कानून बनाने की शक्ति जो अंतिमतः किसके पास होगी? केंद्र सरकार के पास होगी। तो ये तीन सूचियां जो है आपकी बता दी गई है, तीन लिस्ट आपकी बताई गई है जिसमें आपका डिवीज़न ऑफ पावर्स के बारे में बिल्कुल साफ-साफ बताया गया है। इन तीनों लिस्ट के अलावा आपकी एक और लिस्ट होती है जिसमें आपकी अवशिष्ट शक्तियां जो है रेसिडुअल पावर्स बताई गई हैं। रेसिडुअल पावर्स की जो लिस्ट है, अवशिष्ट शक्तियाँ जो है, उसमें आपके ऐसे टॉपिक्स आते हैं जिन पर जो जिन्हें किसी भी लिस्ट में शामिल नहीं किया गया है, ना आपकी केंद्र सूची में, ना राज्य सूची में, ना समवर्ती सूची में। ऐसे जो टॉपिक्स को किसमें शामिल किया है, आपके रेसिडुअल जो लिस्ट है, आपकी अवशिष्ट अवशिष्ट जो सूची है उसमें रखा गया है। और बचे हुए टॉपिक्स को जिसमें जिसे आपकी अवशिष्ट सूची में रखा गया है उस पर कानून बनाने का जो अधिकार है वो किसे दिया गया है, आपके केंद्र को दिया गया है। तो इतना आप समझ गए होंगे कि कहीं ना कहीं केंद्र को जो है आपके राज्यों से ज़्यादा विषय दिए गए हैं, ज़्यादा जो है पावर दी गई है, ताकि किसी भी तरह से जो राज्य है या फिर हमारे देश का कोई भी अंग जो है हमारे देश से अलग ना हो पाए और एक जो एकता और अखंडता जो है, यूनिटी और इंटीग्रिटी हमेशा बनी रहे।
नेक्स्ट है संविधान की सर्वोच्चता, कि हमारे जो देश का जो संविधान है वो ही सर्वोच्च है और हमारे संविधान में जो एक एक चीज़ पहले से ही उल्लेखित है कि अगर केंद्र सरकार और राज्य सरकार अगर कोई भी कानून बनाती है, पहली बात तो वो अपनी मन मर्जी से कोई भी कानून नहीं बना सकती। इसके लिए संविधान में पहले ही व्याख्या कर दी गई है और अगर वो संविधान के अगेंस्ट जाकर केंद्रीय राज्य सरकार कोई कानून बनाती है तो जो है आपकी इसके लिए एक आपका जो न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, उसकी न्यायिक समीक्षा कर सकता है, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, जुडिशियल रिव्यू। जिससे कि अगर लगता है कि केंद्र और राज्य सरकार ने कोई ऐसा कानून बना दिया है जो कि संविधान की सर्वोच्चता के विरुद्ध है, संविधान के विरुद्ध है, तो उसे बर्खास्त किया जा सकता है न्यायालय के द्वारा, ये कहते हुए कि ये जो आपके संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है, मूल ढांचा है, उसके विरुद्ध है। नेक्स्ट है आपका कठोर संविधान। हमारे संविधान को कठोर क्यों बनाया गया है? ताकि जो संविधान, सबसे पहले तो हमारे जो संविधान की सर्वोच्चता है उसे बनाए रखा जाए और जो केंद्र और राज्यों के बीच में एक जो आपका बैलेंस है, सामंजस्य है, वो भी हमेशा बना रहे। क्यों? अगर संविधान को कठोर नहीं रखा गया और रखा जाएगा और, और इजीली इसमें संविधान को कैसे भी तोड़ मरोड़ कर इसमें संशोधन कर दिया जाएगा, तो जो हमारे जो एक एकता है हमारे देश में, जो संघीय व्यवस्था जो हमने अभी तक बनाए रखी थी वो टूट जाएगी। इसलिए संविधान को थोड़ा कठोर किया गया है, यानी कि अगर कोई ऐसा हमें संशोधन करना है आपकी संसद को कि जो कि आपकी संघीय व्यवस्था में के विरुद्ध जाता हो, संघीय भारत में संघीय व्यवस्था अपनाई गई है और इस संघीय व्यवस्था में अगर इससे रिलेटेड कोई भी अगर आपको जो है संशोधन या अमेंडमेंट करना है, आपको केंद्र राज्य संबंध से रिलेटेड, केंद्र राज्य के बीच जो आपका संबंध है इसमें आपको कोई अमेंडमेंट या जो संशोधन करना है तो इसके लिए एक जटिल प्रक्रिया रखी गई है। और उसके लिए क्या कहा गया है कि अगर आपको जो संघीय व्यवस्था है इसमें कोई संशोधन कर रहा करना है, केंद्र राज्य संबंधों के बीच अगर कोई संशोधन करना है, उसके लिए सबसे पहले तो आपको क्या चाहिए, संसद के द्वारा विशेष बहुमत जो है पारित होना चाहिए। उसके अलावा आपके जो आधे से जो आधे राज्य के जो विधानमंडल है उनकी जो आपकी सहमति भी होनी चाहिए कि वे भी इस संशोधन को मानते हो, उनकी भी सहमति इन संशोधन पर हो। तो यहाँ पर हम देखें तो केवल संसद की ही जो सहमति आवश्यक नहीं है, आधे राज्यों की भी आवश्यकता, जो सहमति की आवश्यकता है कि अगर उन्हें संघीय व्यवस्था में कोई संशोधन करना हो। तो इसीलिए ही संविधान को कठोर रखा गया है कि कोई भी ऐरा गैरा नथु गैरा कोई आगे आ, ऐसे ही कोई हमारे संघीय व्यवस्था में कोई परिवर्तन करने की कोशिश ना करे। परिवर्तन तभी हो पाएगा पहले तो आपको विशेष बहुमत चाहिएगा और दूसरे आधे जो राज्य हैं उनकी विधानमंडलों की सहमति भी चाहिए। तो संघीय व्यवस्था को बनाए रखने के लिए ही संविधान की सर्वोच्चता रखी गई और कठोर संविधान भी बनाया गया है। क्लियर? तो ये समझ आ गया पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है स्वतंत्र न्यायपालिका। तो हमारे जो संविधान में जो न्यायपालिका को स्वतंत्र रखा गया है, जिसे अधीन किया गया है, स्वतंत्र न्यायपालिका को हमारे को जो है मुख्य रूप से संभालता है हमारी सुप्रीम कोर्ट, हमारे जो है उच्चतम न्यायालय। मान लीजिए कि अगर कोई ऐसा जो निर्णय लिया जाता है हमारी सरकार के द्वारा कि जो हमारे संविधान के विरुद्ध जाता हो, संविधान के सर्वोच्चता के विरुद्ध जाता हो, तो जो हमारी न्यायपालिका है क्योंकि ये स्वतंत्र है, तो यह आपका उसके विरुद्ध जाकर, उस निर्णय के विरुद्ध जाकर उसका जो है न्यायिक समीक्षा कर सकती है, जुडिशियल रिव्यू करके किसी भी निर्णय को बर्खास्त कर सकती है जो कि हमारे संविधान के विरुद्ध जाता हो। क्लियर? और लास्ट हमारा जो पॉइंट है वो है कि द्विसदनीय व्यवस्था। तो हमारे जो संघीय व्यवस्था में द्विसदनीय व्यवस्था की गई है, एक है आपकी लोकसभा और दूसरी है राज्यसभा। तो राज्यसभा जिसे उच्च सदन कहा जाता है और लोकसभा जिसे हम निम्न सदन कहते हैं। राज्यसभा आपके जो स्टेट हैं राज्यों का नेतृत्व करता है, जबकि लोकसभा हमारे देश के लोगों का नेतृत्व करता है। राज्यसभा में चाहे जो राज्यसभा की शक्ति चाहे लोकसभा से थोड़ी कम हो, लेकिन केंद्र के अनावश्यक जो राज्यों के विरुद्ध अगर कोई कार्य किया जाएगा केंद्र, क्योंकि केंद्र को अधिक जो है शक्तियाँ दी गई हैं, और अगर वो अनावश्यक रूप से राज्यों के विरुद्ध कोई निर्णय लेता है तो राज्यों का जो पक्ष है वो कौन रखता है संसद में, वो राज्यसभा के द्वारा रखा जाता है, जो कि राज्यों का नेतृत्व करती है राज्यसभा में। क्लियर? तो इसलिए यहाँ पर द्विसदनीय जो व्यवस्था है रखी गई है हमारी संघीय व्यवस्था में कि सभी जो केंद्र और राज्यों के बीच जो है संबंध जो है वो बने रहे और उनमें आपस में जो है एक बैलेंस बना रहे। तो ये सब विशेषताएं थी कि संघीय व्यवस्था में आखिर जो है क्या-क्या होता है। दो व्यवस्था है, द्वैध राज्य पद्धति है, लिखित संविधान है, ताकि एक एक जो शक्ति है उसको डिटेल से समझाया जा सके, कोई गलतफहमी ना हो। शक्तियों का विभाजन कर दिया गया है। उसके अलावा संविधान की सर्वोच्चता रखी गई है ताकि कोई भी जो है ऐसा कानून न बना दिया जाए जो कि हमारे संविधान के अगेंस्ट हो। कठोर संविधान रखा गया है ताकि इजीली हमारे जो संघीय व्यवस्था में कोई परिवर्तन न किया जा सके।
स्वतंत्र न्यायपालिका रखी गई है और द्विसदनीय जो है व्यवस्था हमारी संघीय व्यवस्था में रखी गई है। तो आज का टॉपिक सिर्फ आपको ये समझाने के लिए था कि आखिर जो संघीय व्यवस्था है, ये जो टॉपिक संघीय व्यवस्था एक शब्द है, Federal System, ये आखिर होता क्या है जो कि हमारे देश ने अपनाया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये पूरा टॉपिक समझ आ गया हो। ना आया हो तो कोई भी जो आपको पॉइंट है नहीं समझ में आए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और एक और चीज़, अगर आपको लगता है कि ये जो वीडियो है इम्पोर्टेंट है, आपके किसी फ्रेंड्स को भी देखनी चाहिए तो उनके साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी चैनल पर कोई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much, take care, all the best and God bless you.